केंद्री परियावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने शुक्रवार को कहा कि शहरों में वायू प्रदूशन के खलाफ लड़ाई के सास्ताथ ग्रामीन इलाकों में भूमी शरण को भी रोकना ज़रूरी है मरुस्थली करण और सूखा दिवस के अवसर पर एक कारीक्रम को संबोधित करते हुए मंत्री जी ने कहा कि उन्हें लगता है कि महिलाएं भूमी प्रबंधन में बड़ी भूमी का निभा सकती है उन्होंने कहा कि देश ने पिछले साथ साल में अंतिम व्यक्ती तक सुविधा प्रदाईगी और लक्षित प्रदाईगी के माबले में एक परिवर्तन देखा है चाहे उजवला योजना का लाब हो या बैन खाता खोलने और टीका करन की बात हो और हाल में हमने निर्धारित समय से पांच महिने पहले पेट्रोल में दस प्रतिशत एथिनॉल मिश्रन का लक्ष प्राप्त कर लिया यादव ने कहा कि भूमी शरण विश्व के सामने उत्पन बड़ी चुनौतियों में से एक है और इसे रोखने में जन भागिदारी महत्वपून होगी तथा भारत मरुस्थली करन की समस्या से लिपटने के लिए एक रोड मैप बना रहा है उन्होंने ये भी कहा कि भारत ने पिछले आठ वर्षों में ड्रिप सचाई में उलेखनी अव्रिधी की है और 23 करोड किसानों को मृदा स्वास्तिकार्ण वित्रित किये गए हैं जिससे मिट्टी की उर्वरक्ता बढ़ाने में मदद मिली है खेती का उप्योग बढ़ा और उसकी जो दूसरा संकट आया वो धर्थी का बंजरी करण का संकट आया और लगातार इस विकास के मालक में प्रकृती पे जिस्प्रकार की बायो डायोंसिटीज है उनके भी थ्रेट्स उत्पनों दे भारत ने मानने प्धारमत्री नरेंगर मुदीजी के नेतरतों में पिछले साथ वर्षों में इन तीनों विश्यों पे बहुत महत्पून कारे की है महत्पून इस संदर्व में कि 2015 में जब पारिस एग्रिमेंट हुआ और ये कहा गया कि दुनिया के सभी देशों को अपने अपने लक्षियों के हिसाब से इसमें योगदान देना चीए तो भारत दुनिया के उन्चुनिंदा देशों में है जिनोंने 2015 में जो लक्षे दुनिया के सामने निर्धारत किये थे उसको समय से पहले प्राप्त किया 2019 में जब UNCCD की COP भारत में हुई थी उस समय मानने प्रधार मंत्री जी ने जो COD COP 14 थी उसमें मानने प्रधार मंत्री जी ने कहा था कि हम सब को जमीन के बंजरी करण या जो डिग्रेडेशन है उसके 2030 तक के लक्षयों को निर्धारिक करना पड़ेगा और जो 26 मिलियर हेक्टर है उसके बड़े लक्षय को भारत में पूरा भी किया उसके कुछ उधारन भी गुजरात के हमारे जो अधिकारी उनकी तरफ से भी रखे गए जो कृशी शेत्र में कुछ लोग जो अच्छा कारे कर रहे हैं उनकी तरफ से भी रखे गए क्योंकि भूमी के साथ जीवन जुड़ा होगा जीवन के साथ ही यह लीगेसी आगे ट्रांसपर होने वाली है वर्ना तो जिस तरीके से हम लोग नहीं तक्नीक से विकास कर रहें तो कहते हैं आप मरें फिर जग पर ले हम तो चले जाएंगे फिर जग में जो होगा होगा उससे ज्यादा अच्छा है कि हमारे बाद भी यह प्रत्वी हमारे युगदान के कारण हरी बरी रहे जो पूरे विकास की जिम्मेदारी है उसमें जो सबसे बड़ा विकास की चुनोती है हम तो अपने आपको लिविंग एंटिटी मानते हैं लेकिन हम यह महसूस नहीं करते कि नेचर भी अपने आप में लिविंग एंटिटी है नहीं भी है तो भी नेचर लिविंग होते हुए हमारे साथ संबद्ध है बिना प्रकृति की संबद्ध ताके मनुश्य इस्थाई रूप से नहीं रह सकता है और इसलिए जब कोटा द्वारे में जब विश्य हुआ है और इसके लिए सोलूशन क्या हो सकता है लाइन डिग्रेशन का सोलूशन क्या हो सकता है जो अभी डीजी साम का भी प्रेजेंटेशन था उसमें बहुत बड़ी बात थी कि खेती में पानी ज्यादा दिया जाये या कम दिया जाये उसको भी हमें तरह करना पड़ेगा ज्यादा पानी देना भी खेती के लिए नुकसान दे होता है पर्टिकुलर तरीके से भी अगर गड़ा खोद करके पानी रखा जाए बारिश के पानी को रोका जाए